पिछले कुछ दिनों से चीन लगातार ताइवान के साथ युद्ध की साजिशें बुनने में लगा था। ताइवान के इर्द गिर्द चीन अपना चक्रव्यूह और मजबूत करता जा रहा है। हाल ही में चीन ने ताइवान के चारों तरफ युद्धाभ्यास के नाम पर चालीस फाइटर जेट उड़ाए थे। चीन ने ताइवान की खाड़ी में मौजूद मीडियन लाइन तक को पार कर दिया था। लेकिन अब चीन ने अपने मंसूबे साफ कर दिए हैं कि वो ताइवान पर कब्जा करके ही रहेगा। ताइवान में घुसपैठ करने के लिए चीन ने सिविलियन फेरीज यानी सार्वजनिक इस्तेमाल में आने वाली नावों और बोट्स को अपने काम में लेना शुरू कर दिया है। चीन की पीपल्स liberation army नेवी के पास एम्फीबियस लैंडिंग क्राफ्ट्स की कमी है। इसी कारण चीन सिविलियन नावों और बोट्स को अपने कब्जे में ले रहा है और इन पर चीन सेना के बख्तरबंद वाहनों को ढो रहा है। दो साल के भीतर चीन ऐसा तीसरी बार कर रहा है जब उसने ताइवान को घेरकर मिलिट्री ड्रिल को शुरू किया है। दुनिया भर के रक्षा विशेषज्ञों और अमेरिकी इंटेलिजेंस का मानना है कि चीन के राष्ट्रपति xi jinping ने अपनी सेना को आदेश दिया है कि साल दो हज़ार सत्ताईस तक ताइवान को अपने कब्जे में लेना है।
包括五 G 技术在内的。
वहीं ताइवान की मिलिट्री चीन से बहुत छोटी है, लेकिन ताइवान के ऊंचे ऊंचे पहाड़ उसे बचाते हैं। इसके अलावा करीब एक सौ पचास किलोमीटर लंबी ताइवान की खाड़ी भी काफी मददगार है। चीन की नौसेना के पास दुनिया भर में सबसे ज्यादा युद्धपोत हैं, लेकिन ताइवान की खाड़ी में उतरते ही ये साफ तौर पर दिख जाते हैं, जिससे ताइवान के लिए इन्हें निशाना बनाना आसान हो जाता है। लेकिन चीन की एक वीडियो ताइवान की चिंता जरूर बढ़ा रही है। वीडियो में चीन अपनी आर्टिलरी को ताइवान की दिशा में तैनात कर रहा है। चीनी वायुसेना के बम वर्षकों को उड़ान भरते भी दिखाया जा रहा है। हैरानी इस बात की है कि इन बम वर्षकों और आर्टिलरी में जिंदा हथियार लगाए गए हैं ताकि जरूरत पड़ने पर सीधा हमला किया जा सके। चीन के इस एक्शन से ताइवान की चिंता बढ़ना जायज है। उधर अमेरिका के House of Foreign Affairs Committee के चेयरमैन माइकल मैकॉल इस समय ताइवान पहुंचे हैं, जिससे आग बबूला हुए चीन ने ताइवान को धमकी दे डाली है और इस युद्धाभ्यास को चीन पनिशमेंट ड्रिल कह रहा है।